दद्दू, दद्दू, नाराज हो मुझ से? फ्लीज दद्दू, नाराज मत हो ये, मैं, मैं इंडिया जाने को तयार हूँ और आप जिस लड़के से मेरी शादी करवाना चाहते हैं, मैं उसे शादी भी कर लूँगी लेकिन दादा जी, एक अंजान देश में एक अजनभी लड़के के साथ मेरी शादी होगी जिसके बाद मेरी पूरी जिंदगी बदल जाएगी तो मेरी जिंदगी के इतने बड़े फैसले पर क्या मेरा कोई हक नहीं आज तक आपने मेरे कपड़े, मेरे खिलोने, मेरी हर चीज मेरी पसंद से दिलाई है तो क्या जिसके साथ में अपनी जिंदगी गुजारने वाली हूँ उसको जाचने का, परकने का, उसकी अच्छाई बुराई जानने का मुझे एक मौका नहीं देंगे तु क्या चाहती है बैटी मैं, मैं इंडिया अकेले जाना चाहती हूँ और आप उन लोगों को खबर भी नहीं देंगे कि मैं वहाँ पहुंचने वाली हूँ क्योंकि उन लोगों को परकने का काम अंजान बनकर ही हो सकता है मेहमान बनकर नहीं जा बेटी, इजाज़त दी बेटी, खुशी से जा लेकिन इतना बड़ा देश हो तू महाँ अकेली ग्रानपा, प्लीज डोंट टेक टेंशन आइशल गो तू इंडिया वे निकी और यूनो माँ पावा आइशल बिकाम अ डिचूम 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 बाड़िगाड पर तुझे हिंदी कहा आती है बाड़िगाड? डोंट वारी इट डाल खार रही मैं डिक्शनोरी खुरीदेगी खुरीदेगा गा और उसको इंग्लिश हिंदी में ट्रांसलेट करके खाएगा बोलेगा बोलेगा? बोलेगा? खाएगा नहीं अब तो आपको कोई टेंशन नहीं है ना दादजी अब कैटबरी भी है ना मेरे साथ खुशी से जा बेटी और तुझे सोचती है न कि इंडिया अठारवी सदी में जी रहा है तो जाके देखना इंडिया के नौजवान कबके 21 सदी में पहुँच चुके है देखना कितनी तरक्की की है हमारे हिंदुस्तान ने और बेटी वहां मिलेगा तुझे तिरा जीवन साथी वहीं इंतजार करता होगा तिरा हीरो हीरो हिंदुस्तान